Hello students, welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट्स। सो, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, हम Target IAS 2021 के सेशंस के अंदर Current affairs को कवर अप कर रहे हैं और वो Current affairs रहेंगे आपके March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के Current affairs. याद रखिएगा स्टूडेंट्स, ये आपके Current affairs आपको Prelims प्लस Mains पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करने वाले हैं। क्लियर है? हम लोग ये सेशंस के अंदर हर एक न्यूज़ को बहुत ही एक्सप्लेन्ड मैनर से कवर अप कर रहे हैं यहाँ पे, और याद रखेगा और ये कवर अप रहेगा March 2020 से अप्रैल 2021 के Current affairs, यानी कि मोर देन वन ईयर के Current affairs. क्लियर है? और अभी तक का हमने 46 लेक्चर्स के अंदर March को, अप्रैल को, मई, जून को, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर एंड नवंबर को कवर अप कर लिया है। यानी कि मोर देन, अगर मैं बात करूं मोर देन 8 मंथ्स हमने ऑलरेडी कवर अप कर लिए हैं। क्लियर है? <clears throat> अगर यहां पे मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहूंगा नए लर्नर्स के लिए जो पहली बार मेरा सेशन देख रहे हैं कि ये सेशन का जो PDF है आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिए गए लिंक में जाकर आप लोग PDF डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर है? और अगर मैं बात करूं आज के सेशन की स्टूडेंट्स, तो आज का सेशन हमारा 47th लेक्चर रहेगा based on the December 2020 current affairs, यानी कि अभी तक का हमने दिसंबर के ऊपर एक सेशन लगाया है और आज हमारा सेकंड लेक्चर रहेगा, इनकी 47th lecture on the December 2020 current affairs. Clear है? अगर मैं अपने बारे में इंट्रोडक्शन दूं तो myself Kanam Agarwal, I am the current affair mentor in the Abhimanyu IAS. तो लीजिए स्टूडेंट्स, हम लोग शुरू करते हैं आज का नया सेशन अपना। अगर मैं बात करूं आज की सबसे पहली न्यूज की, तो वो रहेगी आपकी minimum support price for the crops. Minimum support price for the crops के अंतर्गत, यानी कि एमएसपी जो क्रॉप्स के लिए है, काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी for the GS paper 3 and GS paper 2। Shall we start? Okay, अब सुनिए ध्यान से क्या है लिखा गया कि one of the major demand of the protesting farmers has been that the government guarantee in writing the minimum support price. अरे सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज बोल सकते हो आप लोग, जो अभी फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा है वो किसके लिए चल रहा है? वो चल रहा है कि फार्मर्स बोलते हैं कि भारत सरकार की गवर्नमेंट गारंटी दे राइटिंग के अंदर कि the minimum support price system which assures them of a fixed price for the crops that is the 1.5 times of the cost of the production. Clear है? कोई डाउट तो नहीं है? आगे चलते हैं। <clears throat> क्या बोला गया कि farmer unions are protesting against the newly enacted three farms law, यानी कि जो अभी जो प्रोटेस्ट चल रहा है वो किसके लिए चल रहा है? वो चल रहा है थ्री फार्मर लॉज के लिए चल रहा है एंड इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल 2020। याद रखिएगा यहाँ पे दो चीजें मैं हाईलाइट करना चाहूंगा, थ्री फार्मर्स लॉज के लिए प्रोटेस्ट चल रहा है एंड इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल 2020 को लेकर, करेक्ट है? याद रखिएगा, काफी अपने आप में इंपॉर्टेंट न्यूज रहेगी, ठीक है। अब चलते हैं, कहते हैं एमएसपी क्या है? एक मिनिमम प्राइस है, minimum price for any crop, कोई भी फसल के लिए, that the government considered as remunerative for the farmers and hence deserving of the support. ये एक बेसिक आइडिया है एमएसपी का, मिनिमम सपोर्ट प्राइस का, और इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का क्या रोल है वो आपने अभी देखा है, क्लियर है ना एमएसपी के अंदर। अब क्या लिखा गया यहाँ पे, यही बोला है ना कि जो गवर्नमेंट है, भारत सरकार कंसीडर करती है as a remunerative for the farmers and hence deserving of the support in the MSP. अब नेक्स्ट क्या बोला गया कि it is also the price, ये एक ऐसी प्राइस है that the government agencies pay whenever they procure the particular crop, correct. अब मैं थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा में करवाना चाहूंगा कि एमएसपी बेसिकली क्या है। ये एक बोला गया है कि एक ऐसा मिनिमम प्राइस है, मिनिमम प्राइस कोई भी फसल के लिए जो भारत सरकार कंसीडर करती है remunerative for the farmers and hence deserving for the support, जो भी हमने पढ़ा है। और क्या बोला, ये एक ऐसी प्राइस है, एजेंसी है, जब भारत सरकार पे करेगी किसको, they procure the particular crop, बिल्कुल। अब यहाँ पे एक चीज आप लोग हाईलाइट करके दिखा रहा हूं आप लोगों को, यहाँ पे बोला गया है स्टूडेंट्स कि the government now fix the MSP for the 23 crops. अब भारत सरकार ने ना एमएसपी को फिक्स कर दिया 23 क्रॉप्स के लिए, but is not legally bound to pay these, यानी कि but is not legally bound to pay these even if open market rates for the said produce are ruling below their announced floor prices. Correct? कोई डाउट तो नहीं है? <clears throat> चलें आगे। स्टूडेंट्स याद रखेगा, अगर यहाँ पे आपको कोई डाउट रहते तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताइएगा, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे कमेंट सेक्शंस को चेक करता रहता हूँ। अगर कोई डाउट रहता है रिगार्डिंग द current affair तो मैं नेक्स्ट सेशन में आपके डाउट्स को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। क्लियर है? चलें आगे।
अब देखिए क्या है, यहाँ बोला गया कि the commission for the agricultural cost and the price, यानी कि CACP की बात की, the commission for the agriculture cost and the price recommend करता है MSPs को फॉर 22 मैंडेटेड क्रॉप्स के लिए and fair and remunerative prices के लिए for the sugar cane. Correct, याद रखेगा ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहती है, करेक्ट। आगे चलते हैं। <clears throat> और क्या बोला गया कि जो कमीशन है एग्रीकल्चर कॉस्ट एंड प्राइस के लिए वो एक अटैच्ड ऑफिस है। अरे ये इंपॉर्टेंट रहेगा प्रीलिम पर्सपेक्टिव से, याद रखेगा, मैं मिस कर गया था आपको बताना, बट यहाँ पे ये चीज़ आप लोग थोड़ा सा फोकस कीजिए कि जो कमीशन है for the agricultural cost and the price के लिए इज अ अटैच्ड ऑफिस, ये एक अटैच ऑफिस है भारत के कौन से मंत्रालय के साथ, that is the ministry of agriculture and farmers welfare के दौरान। क्लियर है? इवन क्या बोला गया, भारत सरकार के अंतर्गत कौन सा मंत्रालय आ गया, ministry of agriculture and the farmers welfare के लिए। क्लियर है? इवन और क्या बोला गया है कि द मैंडेटेड क्रॉप्स, अभी जो commission for the agriculture cost and the price ने मैंडेट किया है उसमें से 14 क्रॉप्स रहेंगी आपकी खरीफ क्रॉप की, क्योंकि यहाँ पे 22 क्रॉप्स को बोला है ना, मैंडेट कर दिया गया है बिल्कुल, और वो 22 क्रॉप्स में से 14 क्रॉप्स रहती खरीफ क्रॉप की, 6 रहती हैं रबी क्रॉप की, यानी कि 14 प्लस 6 20 हो गया, और 2 रहती हैं आपकी कमर्शियल क्रॉप्स में। करेक्ट है? कोई डाउट तो नहीं है आगे? हम लोग आगे चलते हैं। अब आप लोग आगे बढ़े, देख, देखते हैं लिखा क्या गया कि इसी के दौरान इन एडिशन क्या लिखा कि जो MSPs हैं, ध्यान से देखिएगा, the MSPs of toria and dehusked coconut are fixed on the basis of the MSPs of rapeseed, यानी कि mustard and the copra. Correct, कोई डाउट तो नहीं है। अब आगे चलिए, द लिस्ट ऑफ क्रॉप्स के अंतर्गत क्या आ रहा है। नंबर 1, एक तो सेरल्स आ गए, 7 आते हैं, 7 सेरल्स आते हैं। कौन कौन से हैं? एक तो पेडी, व्हीट, बार्ले, जवार, बाजरा, मेज एंड रागी, ये आपका आ गया सेरल्स के अंदर। क्लियर है स्टूडेंट्स? देन आफ्टर अगर हम लोग पल्सेस की बात करते हैं तो पल्सेस में 5 पल्सेस आ चुके हैं, दैट इज ग्राम, अरहर या तुर भी बोलते हो आप लोग उसको, मूंग, उड़द एंड लेंटल। याद रखेगा ये चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं और सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया जाता है ऑयल सीड्स के अंदर, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती है, याद रखें आप इसको, इवन नोट डाउन भी करके रख लीजिएगा या फिर PDF में ना हाईलाइटर यूज कर लो। ऑयल सीड में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं, क्लियर है, क्योंकि हमें ना, अ, Mains के अंदर कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो मैप के बेसिस पे रहते हैं और वो मैप के बेसिस के अंदर ऑयल सीड को मैक्सिमम पूछा गया है, याद रखेगा स्टूडेंट्स, क्लियर है। और इवन इसके ऊपर 10 टू 20 वर्ड्स भी हमें लिखने को मिलते हैं वहां पे, करेक्ट है। चलता हूं मैं ऑयल सीड्स में एट आ रहे हैं, that is a groundnut, rapeseed या फिर जिसको आप लोग मस्टर्ड भी बोल देते हो, टोरिया, सोयाबीन। इवन सोयाबीन को हम लोग और क्या बोलते हैं, द मैक्सिमम प्रोटीन कंटेंट किसमें मिलता है, सोयाबीन के अंदर मिलता है। सनफ्लावर किसके लिए यूज किया गया था, येलो रेवोल्यूशन के लिए, ठीक है ना। सनफ्लावर सीड्स आते हैं, सीसमम आता है, सेफ्लॉर आता है, सेफ्लॉर सीड्स आते हैं एंड द नाइगर सीड्स आते हैं। क्लियर है? अब अगर रॉ कॉटन आ गया इसके अंदर, raw cotton, raw jute, copra, dehusked coconuts and sugar cane, fair and the remunerative prices के अंदर। याद रखेगा कमर्शियल क्रॉप्स की भी बात की थी ना, तो हमने इंक्लूड भी कर लिया इसको। क्लियर है? आई होप कोई डाउट नहीं होगा स्टूडेंट्स आप लोगों को। बढ़ता हूं आगे। अब देखिए यहीं पे क्या चीज है, क्या बोला गया कि जो बजट आया 2018 और 19 का, सुनिए ध्यान से, जो बजट आया 2018 से 19 का, वो अनाउंस करते हैं कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है would henceforth be fixed up, वो एक फिक्स रख दिया गया है कितना, 1.5 टाइम्स ऑफ द प्रोडक्शन कॉस्ट का for a crop as a predetermined principle. अरे इंपॉर्टेंट रहेगी ये चीज आपके लिए, ये चीज इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कि बजट 2018 से 19 के अंदर ये चीज को अनाउंस किया गया था। क्लियर है स्टूडेंट्स? इवन क्या बोला गया कि जो सीएसीपी है does not does not do any field based cost estimate itself, correct? Then आगे फर्दर प्रोसीड करते हैं, क्या लिखा कि इट मेक्स प्रोजेक्शंस, ये प्रोजेक्शंस करते हैं using the state wise crop specific production cost estimated provided by the Directorate of the Economics and the Statistics and the Agricultural Ministry। आप खुद कंसेप्ट पे जाइए, यहाँ पे प्रोजेक्शन की बात की गई है स्टूडेंट्स, और वो प्रोजेक्शन अगर कर रहे हैं तो ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं, ऐसे कौन से टूल्स हैं जिसके बेसिस पे, आधार पे वो प्रोजेक्शंस करते हैं। आपके सामने है, जैसा कि स्टेट वाइज हो गया, crop sorry crop specific production cost हो चुका है, और किसके द्वारा किया गया, Directorate of Economics and the Statistics and the Agricultural Ministry. मैं ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज़ को इंपॉर्टेंट मार्क करता हूँ, किस चीज़ को, कि किसके द्वारा किया जा रहा है, ये रहेगा आपका Directorate of Economics and Statistics and the Agricultural Ministry. Students याद रखेगा, यही चीज़ें ना, कुछ ऐसी चीज़ें रहती हैं जो क्रक्स बन जाती हैं हमारे लिए, और उनमें से ये क्रक्स एक है। करेक्ट है? Shall we proceed further? चलता हूं आगे। अब क्या लिखा कि इन 2018 से 19 बजट की जो speech I, the government did not specify the cost on which the 1.5 times formula was to be computed. यानी कि किसके ऊपर ये डेढ़ गुना वाला फॉर्मूला कंप्यूट करता है, लागू किया जा रहा है। क्लियर है? इवन आगे देखिए कि जो सी ए सी पीज हैं वो एक क्या है, price policy for the kharif crop के अंतर्गत क्या आ गया कि the marketing season, marketing season 2018 से 19 की रिपोर्ट आई। वो क्या रिपोर्ट शो करती है कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइसेस है वो रिकमेंडेशन है was based on 1.5 times the A two plus F L cost, correct. चलता हूं आगे, क्या लिखा कि जो फार्म की एक्टिविटीज रहती हैं, जो डिमांड आती है कि 1.5 time minimum support price formula originally recommended किसने किया, ओरिजिनली रिकमेंडेड किया गया by the National Commission for the Farmers headed by the agricultural scientist M S Swaminathan. याद रखें एम एस स्वामीनाथन जी कौन है, the father of green revolution in India, correct है, व्हीट एंड राइस प्रोडक्शन के लिए, ग्रीन रेवोल्यूशन के लिए, सही है, and should be applied on the C two cost, correct. तो स्टूडेंट्स मैं यहाँ पे थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन करवाना चाहूंगा about the National Commission for the Farmers headed by the agriculture. याद रखिएगा ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहती है, बस आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा, क्लियर है, क्योंकि कुछ ऐसे पॉइंट्स रहते हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा for the important topics only. यहाँ पे क्या लिखा जाएगा हमारे लिए, national national commission on the farmers के आधार पे क्या चीज आई है, आप देखिए ध्यान से। नंबर वन, पहला पॉइंट क्या लिखा गया कि on eighteenth of November 2004 the union government formed the National Commission on Farmers, यानी कि 18th नवंबर 2004 को इसका गठ, गठ, गठित किया गया था by the union government of India. जी बिल्कुल है ना, आप ठीक है, आप किसको, इसको क्या बोल सकते हो, एनसीएफ शॉर्ट फॉर्म में, with M S Swaminathan as its chairman, correct है। अरे एक बेसिक है जो अभी हमने पढ़ा था जी। अब इसके ऊपर अगर मैं डाटा और ऐड ऑन करूंगा तो क्या लिखा गया, इसका मेन बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या था, मेन एम क्या था स्टूडेंट्स, तो देखिए कहते हैं the main aim, the main aim of the committee was to come up with a sustainable farming system. याद रखिएगा ये मेन ऑब्जेक्टिव रहेगा national commission on the farmers के लिए। क्लियर है? On system make farm commodities cost competitive and more profitable. तो ये एम है नंबर पॉइंट टू किसका, national commission on the farmers के लिए। करेक्ट है स्टूडेंट्स यहां तक? आई होप आपको कोई डाउट नहीं होगा यहां तक। Shall we proceed further? Okay, अब आगे चलते हैं। अब देखिए ध्यान से क्या लिखा गया इसी के अंतर्गत कि जो सी ए सी पीज हैं वो कंसीडर करते हैं ऑल कॉस्ट को इन अ कॉम्प्रिहेंसिव मैनर, यानी कि इन अ कॉम्प्रिहेंसिव मैनर जो एक बेस रहेगा ऑन द मेथडोलॉजी रिकमेंडेड किया गया by the experts committee from the time to time. Correct है? तो ये है स्टूडेंट्स आपका minimum support price for the crops के लिए। Correct? Shall we proceed further? Okay, तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है CCTV in the police station. ये आया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा फॉर द जीएस पेपर टू। अब ध्यान से करते हैं हम लोग इसको भी। क्या बोला गया है कि the Supreme Court has asked the states and the union territories. Supreme Court ने भारत के राज्यों को और यूनियन टेरिटरीज की गवर्नमेंट्स को governments to ensure that CCTV यानी कि closed circuit television camera are installed in each and every police station. Correct? अब क्या बोला गया कि ऐसा क्यों हुआ कि इन द 2005 में 2015 सॉरी 15 के अंदर in the case of the DK Basu versus the state of the West Bengal, जो केस आया regarding the DK Basu versus the state of West Bengal, the Supreme Court directed that the closed circuit television की CCTVs should be installed in the every police station and the prison to check human rights abuses. किसको चेक करना है? ह्यूमन राइट्स को। यहाँ पे ये चीज को मैं थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं।
In every police station in the prison. क्यों? अरे to check human rights abuses. तो ये चीज थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा, इनकी यहाँ पे भी मौलिक अधिकारों की बात की गई है। क्लियर है? चलिए आगे। अब क्या हुआ, सिमिलरली इन 2018 में the Supreme Court asked the Ministry of the Home Affairs to set up a central oversight body, COB को भी गठित किया जाए। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को बोला किसको, सेंट्रल ओवरसाइट बॉडी को गठित किया जाए to implement the plan of action, यानी कि जो, जो, जो प्लान है उसको इंप्लीमेंट किया जाए with respect to the videography in the crime scene during the investigation. Most important point रहेगा यहाँ पे। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि सेंट्रल ओवरसाइट बॉडी बनाई जाए जो इंप्लीमेंट करेगी प्लान्स को, उसके एक्शंस को with respect to the videography, जो क्राइम के दौरान वीडियोग्राफी किया गया होगा ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशंस, यूज कर सकते हैं हम लोग, ठीक है ना, एज एन एविडेंस। आगे चलते हैं कि recently the Supreme Court has found that the majority of the states and the UTs lack the deal of installing the CCTVs in the police station. Correct? तभी तो ये न्यूज आई है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट बोलते हैं कि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने फाउंड किया है और देखा गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि कई ज़्यादा भारत की स्टेट्स एंड द यूटीज ये प्रॉमिस को फुलफिल करने में नाकाम रहे हैं to install the CCTVs in the police station. Correct? Lack the details. Okay, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या बोला गया कि states and the UTs should ensure that CCTV cameras are installed, यानी कि इस भारत के राज्य और यूनियन टेरिटरीज इंश्योर करेंगे कि वो हर एक पुलिस स्टेशन के अंदर सीसीटीवीज को इंस्टॉल कर चुके हैं। Sorry, at each and every police station, बिल्कुल, at all entry and the exit points, यानी कि हर एक एंट्री और exit point of the police station को हमने सर्वेलेंस के अंदर कवर करना है, बिल्कुल है। मेन गेट्स को, लॉकअप्स को, कॉरिडोर्स को, लॉबीज को, रिसेप्शंस को, as also area outside the lockup rooms so that no part is left uncovered, यानी कि कोई भी पुलिस स्टेशन का हिस्सा अनकवर्ड ना रह जाए, वो ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश जारी किए। क्लियर है? इवन क्या बोलते हैं कि जो सीसीटीवी सिस्टम है must be equipped with the night vision. ऐसा नहीं है कि रात के टाइम पे कि वो आपका CCTV camera capture, video capture ना कर पाए, नहीं, हम लोग नाइट विजन कैमरास को यूज करेंगे। Even audio as well as video footage भी वहीं वही कैमरा के अंदर शूट किया जाएगा, यानी इनकी ऑडियो क्लिप भी रिकॉर्ड करेगा वो camera, and it shall be mandatory for the centre, state and the UTs to purchase such systems which allow the storage of the data for the maximum period possible at least 1 year, यानी कि लगभग एक साल तक का वीडियो रिकॉर्डिंग होना चाहिए। क्लियर है? अब आगे बोला गया कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल डायमेंशंस हैं कि the current directions by the Supreme Court are furtherance of the fundamental rights enriched in the Article 21, यानी कि वो क्या है, the protection of the life and the personal liberty. Important रहेगा, मैंने आपसे पहले ही यहाँ पे बात की थी, क्योंकि ये जो CCTV in the police station वाला न्यूज़ है, ये मोर और लेस एक ह्यूमन बीइंग के मौलिक अधिकार यानी कि फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे ये स्टेप्स उठाए गए हैं by the Supreme Court. Clear है ना? क्योंकि यहाँ पे लिखा कि in the article 21 that is a protection of the life and the personal liberty of the Indian constitution, correct? Even क्या लिखा कि आर्टिकल 21 में क्या बोलते हैं कि states that no person shall be deprived of his life or the personal liberty except according to the procedures established by the law. Okay, अब क्या लिखा गया, the expanded scope of the article 21. अब जो आर्टिकल 21 है उसको एक्सपेंड किया गया, has been explained by the Supreme Court in the case of Unni Krishnan versus the state of Andhra Pradesh. याद रखेगा किसके अंदर, Unni Krishnan versus the state of the Andhra Pradesh in the 1993. And Supreme Court क्या बोलता है, has itself provided the list of some of the rights covered under the Article 21 on the basis of the earlier procurements, sorry pronouncements, correct? आगे बढ़े स्टूडेंट्स, कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे? <clears throat> ओके, हम आगे चलते हैं। अब आगे देखिए आप लोग क्या लिखा गया इसी न्यूज के अंतर्गत कि according to the National Crime Record Bureau, that is the NCRB. अब what do you mean by NCRB? हम लोग ये पॉइंट को डिस्कस करके इसके ऊपर थोड़ा सा डाटा एड ऑन करेंगे about the National Crime Record Bureau के लिए। बिटवीन 2001 से 2018 and only 26 policemen were convicted of the custodial violence despite 1727 such deaths being recorded in India. ये डाटा दिखाया गया, डाटा बताया गया किसके द्वारा, national commission, sorry National Crime Record Bureau के द्वारा। अब स्टूडेंट्स थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन कीजिए।
What do you mean by National Crime Record Bureau के लिए? क्लियर है? तो नंबर वन क्या बोला गया कि it was set up in 1986। एक तो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की एनसीआरबी को 1986 में गठित किया गया। जी बिल्कुल, कौन से मंत्रालय के अंदर? Under the Ministry of Home Affairs. याद रखेगा कौन सा मंत्रालय आ चुका है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स आ चुके हैं to function as a repository of information किसके ऊपर? ऑन क्राइम, बिल्कुल किसके ऊपर है? क्राइम्स के ऊपर है, and criminals so as to assist the investigations, sorry investigators in अब ध्यान से देखिए, 1986 में नेशनल क्राइम ब्यूरो को गठित किया गया under the Ministry of the Home Affairs, ताकि ये फंक्शन कर सके, इंफॉर्मेशन कर सके, कलेक्ट कर सके किसके ऊपर? क्राइम एंड द क्रिमिनल्स के ऊपर, so as to assist the investigators in linking crime to the pre sorry perpetrators, correct. और अगर इसी के ऊपर थोड़ा सा डाटा ऐड ऑन और किया जाए तो इसका हेडक्वार्टर्स कहां पे रहेगा students? Headquarters at New Delhi, correct है। थर्ड पॉइंट देखा जाए क्या बोला गया, सेटअप बेस्ड ऑन रिकमेंडेशंस, यानी कि जो ये सेटअप किया गया किसके रिकमेंडेशन से किया गया? Recommendations of the National Police Commission 1977 से 1981 के बीच में। एंड और किसके द्वारा रिकमेंडेशन आया? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा, sorry ministry of home affairs task force के द्वारा 1985 में। करेक्ट है। तो ये एक बेसिक आइडिया था about the National Crime Record Bureau. I hope आपको यहां पे कोई डाउट नहीं होगा। क्लियर है? हम लोग आगे बढ़ सकते हैं स्टूडेंट्स। <clears throat> अब ध्यान दीजिए, यहां पे क्या लिखा कि only 4.3% of the 70 death in the 2018 were attributed to the injuries. किस टाइम पे? During the custody due to the physical assault by the police. Correct. Even क्या बोला गया कि apart from the custodial death, हालांकि अगर कस्टोडियल डेथ से भी हटकर देखा जाए कि more than 2000 human rights violation cases were also recorded, यानी कि more than 2000 human right violations भी किए गए हैं, रिकॉर्ड किए गए किस अगेंस्ट द पुलिस बिटवीन 2000 से 2018 की 18 साल के बीच में। And only 344 policemen were convicted in those cases. Correct? Next point क्या बोला गया कि भारत की India is not a signatory of the United Nations Convention against the Torture, which requires states to take effective measures, बिल्कुल, to prevent torture in any territory, यानी कि हम लोग रोक सकें टॉर्चर को कोई भी टेरिटरी के अंदर under the, under their jurisdictions and forbid states to transport the people to any country where there is a reason to believe they will be tortured. Important. Clear है? यहाँ पे ये चीज भी आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगी। क्लियर है students? Shall we proceed further? अब ध्यान से देखिए सीसीटीवीज के लिए कि क्या है। बोला गया कि it is a television system, ये एक टेलीविजन सिस्टम है in which signals are not publicly distributed but are monitored, यानी कि हम लोग इसको सिग्नल्स को पब्लिकली डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते, हम लोग मॉनिटर करते हैं primarily for the surveillances and the security purposes. Correct. अगर हम लोग यहाँ पे स्टूडेंट सीसीटीवी के कंपोनेंट्स की बात करें तो क्या बोला गया कि it consist of basic components, यानी कि इसके अंदर एक बेसिक कंपोनेंट्स लगे हुए हैं that do not very much from system to system. At a high level these includes a camera, इसके अंदर एक कैमरा होगा विद अ लेंस, केबलिंग होगा, डिजिटल वीडियो रिकॉर्डर होगा, डीवीआर होगा, और द नेटवर्क वीडियो रिकॉर्डर होगा, एनवीआर होगा, एंड अ वीडियो मॉनिटर होगा। क्लियर? इवन अगर और देखा जाए <clears throat> कि जो सिक्योरिटी यूजेस हैं, क्या बोलते हैं कि it is one of the most important physical security, एक बहुत इंपॉर्टेंट फिजिकल सिक्योरिटी है to address the terrorism and the other security threats, correct. और क्या बोला गया कि जो सीसीटीवीज हैं has incomparable value as a forensic tools as well as a deterring all types of the physical and the electronic threats, correct. तो ये है एक बेसिक मोटिव सुप्रीम कोर्ट का कि बोल रहा है जो सीसीटीवीज को पूरे भारत के अंदर इंस्टॉल करना है in the police stations, correct. कोई डाउट तो नहीं है? आगे चलते हैं। तो स्टूडेंट्स आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है lottery, gambling, betting taxable under the GST act. ये भी बोला गया by the Supreme Court of the India और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा my dear students for the GS. Just a second, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 2 के लिए एंड जीएस पेपर 3 के लिए। अब मैं शुरू करता हूं, जस्ट गिव मी सेकेंड। आप देखिए ध्यान से क्या बोला गया कि Supreme Court has held that, Supreme Court बोलते हैं कि lottery, gambling and betting are taxable, यानी कि लॉटरी को, गैम्बलिंग को और बेटिंग को टैक्सेस के अंदर ले जाया चुका है under the goods and the service taxes act 2017। Again important है, याद रखेगा, इस तरीके की चीजें इंपॉर्टेंट रहेंगी। क्या बोला कि the Supreme Court pass the order, अब सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया in a batch of pleas filed by the various lottery dealers who argued that the central government had wrongfully classified lottery as goods. Correct? अब क्या होता है, चैलेंजिंग सेक्शंस कौन से हैं? अब चैलेंजिंग सेक्शंस आते हैं आपके सामने 2 में of the 2000 act and notifications आए levying the taxes on the lottery, Petitioners contended that the law was violative of the fundamental rights. और जो petitioners हैं वो बोलते हैं ये एक ऐसा कानून बना है जो fundamental rights को violate करता है। And contrary to the Supreme Court judgments, यानी कि कौन सा है वो आया था जो Sunrise Associates versus the government of the NCT of Delhi 2006 के डिसीजन के अगेंस्ट। क्लियर है? That held that lotteries were merely actionable claim and cannot be defined as goods. Correct? अब क्या बोला गया यहाँ पे देखिए, ध्यान से फोकस कीजिए आप लोग कि जो लॉटरी है, lottery, betting, gambling are actionable claims and come within the definition of the goods. यानी कि बोला गया कि जो लॉटरी आ गया है, जो बेटिंग है, गैम्बलिंग है, वो एक एक्शनेबल क्लेम है एंड वो किसके अंडर आते हैं? डेफिनेशन ऑफ द गुड्स के अंदर आ, अंदर आते हैं, under the section 252 of the Central Goods and the Service Tax Act 2017। Again important है ये चीज, क्लियर है? कौन सा सेक्शन है, कौन सा एक्ट है, हमारे लिए वो चीज इंपॉर्टेंट रहेगी स्टूडेंट्स, करेक्ट। आगे चलता हूं अब मैं। अब आगे देखिए यहां पे क्या लिखा गया, the levy of GST on the lotteries does not amount to hostile discriminations. Even क्या बोला गया कि as per the schedule 3 of the Central GST Act, Central Goods and Service Act 2017 की जो एक्शनेबल क्लेम्स हैं other than the lottery, betting and the gambling are neither treated as supply of goods nor a supply of services. Again important, correct. मैं इवन आप लोगों के लिए यहाँ पे हाईलाइटर यूज कर लेता हूँ क्योंकि प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज़ इंपॉर्टेंट रहेगी। क्लियर है स्टूडेंट्स यहाँ पे आप लोगों को? I hope कोई डाउट नहीं होगा आप लोगों के लिए। अब आगे अगर देखा जाए क्या बोला गया कि the parliament has an absolute power, अब पार्लियामेंट के पास एक एब्सोल्यूट पावर है to go for an inclusive definitions. अरे ये भी अगेन इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे प्रीलिम पर्सपेक्टिव से कि पार्लियामेंट, भारत के पार्लियामेंट के पास एक ऐसा एब्सोल्यूट पावर है to go for an inclusive definitions of किसका, goods, to include actionable claims like the lottery, gambling and the betting. यानी कि वो एक्शनेबल सॉरी एब्सोल्यूट पावर्स के अंतर्गत क्या है, जो डेफिनेशन है उसके अंदर हम लोग इंक्लूडेड भी कर सकते हैं गुड्स की डेफिनेशन को, और वो क्या रहेगा जो हमने अभी देखा कि इंक्लूड किया गया एक एक्शनेबल क्लेम्स को, वो कौन से क्लेम्स हैं, that is your lottery, that is your gambling and that is your betting, correct है। तो ये पावर आ गया एब्सोल्यूट पावर्स के अंतर्गत of the parliament of India, क्योंकि ये प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं चीज़ें कि एब्सोल्यूट पावर्स की मेन पावर क्या रहती है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब आप खुद भी देख पा रहे हैं ना, इवन भारत के पार्लियामेंट ने इसको प्रैक्टिस भी किया है, ये हम लोग बहुत सूटेबल एग्जाम्पल में लिख भी सकते हैं उसको। अब क्या लिखा गया कि आर्टिकल 246A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलता है कि फुल्ली एम्पावर द पार्लियामेंट, ये एक पार्लियामेंट को फुली पावर्स देते हैं टू मेक लॉस, कानून बना सकते हैं with the respect to the goods and the service tax, यानी कि अरे कानून तो बना दिया पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट ने, बट किसके रिस्पेक्टिव में, with respect to the GST goods and service taxes में, है ना। एंड और किसमें, expansive definitions of the goods given in the section 2 clause 52 cannot be said to be not in accord with the constitutional provisions. Correct है? अब क्या है लॉटरीज रेगुलेशन एक्ट 1998 के अंतर्गत, ध्यान दीजिएगा यहां पे लिखा कि जो लॉटरी है उसको कंसीडर किया गया as a legal in India, और जो lottery should be organised by the state governments and place of draw should be in that particular state, correct है। ये एक लीगल है और किसके अंदर अंतर्गत आता है, ये आता है द लॉटरीज रेगुलेशन एक्ट 1998 के अंतर्गत, करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं। अब इंडियन पीनल कोड 1860 क्या चीज है, देखिए स्टूडेंट्स यहां पे क्या लिखा गया, क्या बोलते हैं कि ये जो कोड है, give me a second, sorry, तो इंडियन पीनल कोड 1860 में क्या लिखा गया कि the code has the provision for punishing anyone who to annoyance of other does any obscene act in the public place or sings, recites or utters any obscene songs, ballad or the words in or near any public places. ये आपका डेफिनेशन देता है in the Indian Penal Code 1860 के अंतर्गत। और क्या लिखा गया कि इस तरीके की प्रोविजंस हैं जो आईपीसी में may be attracted if any obscene matter is used for the purpose of advertising, betting and the gambling activities, correct? Even और क्या बोला गया है स्टूडेंट्स, देखिए ध्यान दीजिए यहाँ पे यहाँ पे बोला गया कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल 2011 के अंतर्गत कि अंडर दीज रूल्स, इस तरीके के रूल्स में any internet service provider, network service provider और any search engine will not host any such content which directly और indirectly support the gambling. Clear है? ये रहा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल 2011 के अंतर्गत। अब अगर आगे की बात की जाए स्टूडेंट्स कि इनकम टैक्स एक्ट 1961 के अंतर्गत क्या चीज़ है, तो ध्यान दीजिए क्या बोला गया कि अंडर दिस एक्ट, अब इस कानून के अंतर्गत कि जो करंट टैक्सेशन पॉलिसी है भारत के अंदर वो कवर करते हैं all types of gambling industries directly और इनडायरेक्टली। यानी कि thus it can be said कि हालांकि ऐसा कुछ बोला जा सकता है कि all the regulated and the legalised gambling is supported in the gross domestic product, यानी कि जो भी रेगुलेटेड और लीगलाइज्ड गैम्बलिंग है वो supported by the sorry supported in GDP, gross domestic products of India. Correct है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहाँ पे? ये चीज इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, करेक्ट। तो ठीक है, हम लोग अब आगे बढ़ते हैं, आज की नेक्स्ट न्यूज़ पे देखते हैं। अभी इसी को सॉरी पढ़ा है, अभी ये न्यूज़ के अंतर्गत अभी है एक स्लाइड और। तो एक्शनेबल क्लेम्स क्या चीज़ लेते हैं, बोला गया अ क्लेम टू एनी डेप्ट, कर्जे पे, other than a debt secured by mortgage of immovable properties और हाइपोथिकेशंस और pledge of the movable property. ये एक क्लेम की डेफिनेशन बोली गई है। इवन क्या बोला गया कि hypothecations occur when an asset is pledged as collateral to secure a loan। यानी कि हाइपोथिकेशंस क्या डिफाइन करते हैं, वो तब होगा जब कोई एसेट्स को किसके अंतर्गत रखा गया है, कोलेटरल, यानी कि हम लोगों ने बैंक के अंदर एज अ कोलेटरल रखा हुआ है for a security of the loan. और क्या बोल दिया कि only activities relating to the lottery, betting and the gambling are subjected to the GST, and except these three, no actionable claim is covered under the GST by the virtue of the Schedule 3. Correct? अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लिए हैं हम लोग, जैसा कि एक तो आता है नंबर 1 पे insurance policy which is not secured by the way of mortgage or the hypothecations or the pledge में। सेकंड आता है स्टूडेंट्स हमारा क्लेम, किसमें? Claim for the arrears of the rent is actionable claim since it is not secured on anything. Third आ गया right to claim provident funds में।
फोर्थ आ गया claim for the unsecured डेप्ट, बिल्कुल। और फिफ्थ आता है, लास्ट आता है claim in the profit by a partner in a firm. Correct है स्टूडेंट्स? स्टूडेंट्स मैं फिर से एक अनाउंसमेंट करना चाहूंगा, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो उन लर्नर्स के लिए अनाउंसमेंट कर पाऊंगा, करना चाहूंगा सॉरी, कि अगर आपको ये सेशन का PDF चाहिए तो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिए गए लिंक पे जाकर आप लोग PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और इवन अगर आपको फिर भी कोई current affairs में कोई डाउट रहता है ना, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख कर बताइएगा, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे जो कमेंट्स को चेक करता हूँ, अगर कोई डाउट रहेगा तो नेक्स्ट सेशन में मैं आपके डाउट्स को पूरी कोशिश करूँगा सॉल्व आउट करने की। क्लियर है? याद रखें स्टूडेंट्स, हाँ, आप लोग मेरे साथ कॉन्टिन्यूटी में जुड़े रहें, क्योंकि हम लोग यहाँ पे जो भी न्यूज़ को कवर अप कर रहे हैं वेल डिटेल्ड और एक्सप्लेन्ड मैनर में कवर अप कर रहे हैं, क्योंकि ये आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देने वाला है आपके Prelims और Mains एग्जामिनेशन में। क्लियर है? सो चलते हैं हम लोग आगे। तो स्टूडेंट्स हमारी आज की न्यूज़ रहेगी Rohingyas at isolated Bangladesh island. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है फॉर द जीएस पेपर 2 के लिए। Shall we start? अब देखिएगा क्या लिखा गया इसी के अंतर्गत कि जो अथॉरिटीज हैं बांग्लादेश के अंदर, authorities in Bangladesh sent the first group of more than 1500 Rohingya refugees to an isolated Bhasan Char island in the Bay of Bengal. Very important point, याद रखिएगा कि 1500 रोहिंग्या रेफ्यूजीज को आइसोलेट किया गया। कहां पे? सॉरी, आइसोलेटेड एक आइलैंड पे भेजा गया। कौन सा है? वो है भसनचर आइलैंड। अब ये भसनचर आइलैंड क्या चीज है, just give me the 1 to 2 minutes, हम लोग इसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। क्या बोला कि the Rohingya people are stateless, ये स्टेटलेस हैं जी बिल्कुल, and Indo Aryan ethnic group है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है फॉर द प्रीलिम पर्सपेक्टिव। अरे ये हमारे लिए ना हिस्ट्री को दिखा रहे हैं यहाँ पे, एंशिएंट हिस्ट्री को बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे शो किया गया है। याद रखेगा ये पॉइंट अपने आप में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्लियर है? यानी कि the Rohingya people are stateless Indo Aryan ethnic groups who reside in the Rakhine state Myanmar. अब क्या बोला कि there were an estimated 1 million Rohingya living in the Myanmar before the 2016 से 17 क्राइसिस। और क्या बोला गया कि एक एस्टीमेट है, एक अनुमान है कितना कि six lakh twenty five thousand refugees from the Rakhine Myanmar had cross the border into the Bangladesh since August 2017 और the majority are the Muslims while a minority are Hindu. यानी कि ये रोहिंग्यास के अंदर मेजॉरिटी में मुस्लिम्स हैं और माइनॉरिटी में हिंदूज हैं। क्लियर?
इवन क्या बोला गया, they are described by the United Nations as one of the most persecuted minorities in the world. Most important point. Clear? Even USA का भी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आया as a most persecuted minority in the world में। और the Rohingya population is denied citizenship under the 1982 Myanmar nationality law. और क्या बोला गया कि they have denied the Rohingya the possibility of acquiring a nationality. Even क्या बोलते हैं यहाँ पे कि in June 2015 the Bangladesh government suggested resettling the Rohingya refugees on the Bhasan Char Island under its Ashrayan project. Most important again, याद रखिएगा जून 2015 में बांग्लादेश सरकार क्या बोलती है, सजेशंस देती है, कहते हैं suggested resulting Rohingya refugees on the Bhasan Char Island under its Ashrayan project. कौन सा project? Ashrayan project. Very important for the prelim points of view. याद रखिएगा स्टूडेंट्स, यही चीजें इंपॉर्टेंट रहती हैं हमारे लिए। क्लियर है? चलें आगे। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा कि the Bangladesh government is moving these refugees to an isolated island known as the Bhasan Char. Bhasan Char की अगर हम लोग अब बात करें वो कहाँ पे है, कहा गया कि 21 माइल्स यानी कि 34 किलोमीटर फ्रॉम द मेनलैंड, यानी कि बांग्लादेश मेनलैंड से 34 किलोमीटर दूरी पे रहता है भसनचर आइलैंड, एक आइसोलेटेड आइलैंड है। और क्या बोला यहाँ पे देखिएगा कि जो, जो भसनचर आइलैंड या फिर उसको आप लोग क्या बोलते हो, फ्लोटिंग आइलैंड, अगेन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फ्लोटिंग आइलैंड या फिर भसनचर आइलैंड है, उसको और भी क्या बोला गया, चार पिया और थेंगर चर आइलैंड। याद रखें चार पिया और थेंगर चर आइलैंड भी बोला गया है, is an island in the Hatiya Bangladesh, correct. और क्या बोला कि it surfaced only 20 years ago and was never inhabited, correct. ये हमने डिटेल किसके बारे में कर रहे हैं, अबाउट द भसनचर आइलैंड या फिर फ्लोटिंग आइलैंड या फिर चार पहिया आइलैंड या फिर थेंगर चार आइलैंड, क्लियर। और ये कब बना, ये फॉर्म बना formed with the Himalayan silt from the mouth of river मेघना। अरे मेघना क्या चीज है, आप लोग बोल सकते हो मेघना इसको कि गंगा और ब्रह्मपुत्रा जब दोनों मिल जाते हैं बांग्लादेश के अंदर तो क्या बनाते हैं मेघना, या फिर हम लोग प्रॉपरली अगर बात करें, अगर हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि पद्मा प्लस जामुना, अरे जब आपकी ये दोनों नदियां बांग्लादेश के अंदर मिल जाएंगी तो क्या बनाएंगी मेघना। और मेघना रिवर के डिपोजिशन एक्टिविटी यानी कि सिल्ट जब डिपॉजिट किया गया, करता गया करता गया इन द 2006 स्पैनिंग 40 किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर्स का एरिया, क्लियर। और यही फॉर्मेशन करता है भसनचर आइलैंड का, करेक्ट, फ्लोटिंग आइलैंड का, चार पया आइलैंड का या फिर थेंगर चर आइलैंड का। अब इवन क्या बोला गया कि the island which was once regularly submerged by the monsoon rain, यानी कि जो बिल्कुल ही सबमर्ज हो चुका था, पानी के नीचे था by the monsoon rain, now has flooded protection embankments, houses, hospitals and mosques built at a cost of more than 112 million dollars by the Bangladesh Navy. Correct? Very important point. ये उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जिनका ज्योग्राफी एज एन ऑप्शनल रहा है। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे देखने को मिलेगा आप लोगों के लिए। करेक्ट है? ये चीजें आप लोग थोड़ा सा फोकस करके रखिए। करेक्ट? याद रखिएगा, ये स्लाइड ही अपने आप में काफी ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करती है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मैं आगे मूव करता हूं। अब सुनिए ध्यान से, यहां पे क्या लिखा गया भसनचर के बारे में कि the Bhasan Char fall in an ecological fragile area जो प्रॉन करता है फ्लड्स को, इरोजन्स एंड साइक्लोन्स को, and it is not considered safe for the human settlement. हालांकि ये सेफ नहीं है ह्यूमन सेटलमेंट्स के लिए ये आइलैंड, करेक्ट। आगे क्या बोला गया कि the United Nations and the various other human rights agencies are against this regulations as they believe that Rohingya refugees must be able to make a free and informal decisions about relocating to the island based upon relevant, accurate and updated informations. Correct है? Next point क्या बोला कि द रिपोर्ट कंटेन, अब ये रिपोर्ट में क्या आता है, द रिपोर्ट कंटेन्ड एलिगेशंस किसके, of the cramped and unhygienic living conditions को, limited food and health care facilities को। अब ये इसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है, याद रखेगा ये कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स है जो फेस किए जा रहे हैं और हमने इसको किस तरीके से ओवरकम करना है।
Lack of phones as well as the cases of the sexual harassment by both the navy and the local laborers engaging in extortions. अब इंडिया का क्या रोल है? बोलते हैं Bharat, India maintain that Rohingyas are a threat to its national security and have link with the international terror groups, correct? Even India बोलता है कि India has so far refused to exert any pressure on the Myanmar for taking the Rohingyas back and giving them the recognitions as the citizen of the Myanmar, correct है? तो यहाँ पे ये कुछ इंडिया ने जो अपने बारे, सॉरी, जो इंडिया ने व्यू पॉइंट्स है वो यहाँ पे शो किए गए हैं अबाउट रोहिंग्यास, करेक्ट। अब आगे देखते हैं क्या है कि International Covenant on the Civil and the Political Rights, even though the refugees are the foreigners in the country of the asylums by the virtue of the Article 2 of the ICCPR, यानी कि International Covenant on the Civil and the Political Rights के लिए, they could enjoy the same fundamental rights and the freedoms as the nations, even the right to equality before the law, equal protection of the law, non-discrimination. ये international human rights law call for the banning discrimination against the refugees, वो इसी के ऊपर आधारित है। एक स्टेटस है 1951 रिफ्यूजी कन्वेंशंस में, sorry, the core principle of the convention is non-refoulement, which asserts that a refugee should not return to a country where they face serious threats to their life or the freedom. Even it is not too late for the Myanmar to change the course and reorient itself to transform into democracy that embraces human rights for all. यहाँ पे म्यांमार का भी बताया गया कि अभी भी कुछ बहुत देरी नहीं हुई है by addressing the issues of the discrimination, discrimination के issues को सॉल्व आउट किया जाए, implementing the victim centered justice mechanisms, rewriting the laws and holding those who have violated the human rights accountable. Correct? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? तो नेक्स्ट न्यूज पे देखते हैं हम लोग। आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहेगी recovery from coal mining in the Meghalaya's Moolamylliang, that is the Mulam, sorry, Moolamylliang. और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, काफी इंपॉर्टेंट रहेगा GS paper 1, GS paper 2 and GS paper 3 के लिए। Shall we start students?
तो देखिए क्या है यहाँ पे, यहाँ पे लिखा मूलमयंक एक विलेज है Meghalaya East Jaintia hill districts के अंदर। याद रखें कहाँ पे, Meghalaya East Jaintia hill district में। Making progress in becoming a greener place amid pits from the rat hole mining. अब क्या लिखा कि जो जयंतिया कोल माइनर्स हैं एंड डीलर एसोसिएशंस हैं वो क्लेम करते हैं 60,000 कोल माइंस को across 360 villages in the East Jaintia hill districts. और क्या बोलता है कि National Green Tribunal banned hazardous rat hole coal mining in the Meghalaya. NGT बोलता है कि हैजार्डियस है in the April 2014 and set a time limit for the transporting the coal already mined till that time. तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बोलते हैं कि बैन लगाया जाए did not stop illegal mining in the districts, it helped the Mawlynnong's reforms in the north east. Bharat के नॉर्थ ईस्ट अगर बात की जाए तो कोल माइनिंग एक पार्ट है लार्जर ट्रेंड्स का, यानी कि decimation of the natural resources, clear, जिसके अंदर डिफॉरेस्टेशन बहुत ज्यादा हो रही है गारो और खासी हिल्स में। गारो खासी हिल्स आपके मेघालय के अंदर है। लाइमस्टोन माइनिंग की जा रही है जयंतिया हिल्स में, यानी कि आप लोग ये बोल सकते हैं वहां पे बहुत ज्यादा माइनिंग की जा रही है, डिफॉरेस्टेशन किया जा रहा है। Even Assam lost most of its once extensive forest cover. Ceased poaching in the Dima Haza, sorry, Hasao region, coal mining in the upper Assam, sandstone mining from the river beds. Correct? क्या बोला गया कि tribal state sixth schedule applies करते हैं, all land is privately owned, hence coal mining is done by the private parties. यहां पे बोला गया है कि प्राइवेट पार्टीज तभी तो वहां पे कोल माइनिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं। और सीजनेबल कोल डिपॉजिट्स हैं in the state, mostly in the Jaintia. याद रखें गारो खासी जयंतिया कहां पे है, मेघालय के अंदर रहेंगे, और occur in the horizontally seas only a few feet high. Rat hole mining is practice instead of the open cast mining. Rat hole mining बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की जा रही है जयंतिया हिल्स मेघालय में rather than the open cast mining. Clear? और जो ज्यादातर लेबर वहां पे लगी हुई है उसके अंदर चिल्ड्रंस भी हैं जो नेपाल से हैं, पुअरर एरिया ऑफ असम से, बांग्लादेश के अंदर से हैं, और मेघालय के non tribal second class citizens, poor tribal बोला गया, which explains the general lack of concern even within the states about the trapped miners. Correct? अब रैट होल माइनिंग क्या चीज है स्टूडेंट्स? कहते हैं ये एक ऐसा टर्म है जो हजार्डियस और आर्डियस माइनिंग टेक्निक है जहां पे where miners crawl into the winding underground tunnel, जो माइनर्स है खुद नीचे उतर जाएंगे टनल के अंदर 4 to 5 feet in the diameter to extract the coal from the deep seams with a pickaxe. Clear? Important है ये चीज। अदर इकोलॉजिकल इश्यूज बहुत हैं वहां पे, अनसस्टेनेबल माइनिंग हो रही है हिली हिली एरियाज में, जो contaminate the farmlands, turn the stream acidic, और बायोडाइवर्सिटी और द लोकल हेरिटेज को बहुत ज़्यादा भारी स्तर पर नुकसान हो रहा है। हेल्थ इश्यूज भी बहुत आ रहे हैं, disease like the fibrosis, pneumoconiosis, even silicosis भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। चाइल्ड लेबर ट्रैफिकिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। या क्यों? अरे क्योंकि चाइल्ड रैट होल माइनिंग के अंदर मोस्टली चिल्ड्रंस को यूज किया जा रहा है और वो सूटेबल है जॉब्स के लिए because of their small and antimony that fit small mine tunnel, क्योंकि वो फिट हो जाते हैं छोटे टनल्स के अंदर। और रैट होल माइनिंग है जो वो एनकरेज करते चाइल्ड ट्रैफिकिंग को, apart from engaging with the immigrants from many states. Corruption, police officials often collaborate with the mine owners in the states where the open cast mining and the rat hole mining are the norms. Correct? अब क्या लिखा कि administrative tried to make coke factories, cement plants, कहाँ पे? यहीं पे, to earth regeneration program in the areas of the corporate social responsibilities के अंतर्गत। करेक्ट है। इवन क्या बोला, among the projects being pursued is low cost rain water harvest for recharging the areas, making Mawlynnong a base camp for the tourists to explore caves, canyons and the waterfall in the past of the East Jaintia Hills. यहाँ पे माइनिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, will boost tourism and bring in the revenue. ये कुछ ऐसे पॉइंट्स है जो हम लोग इसको रोककर मेघालय के लिए बढ़ा सकते हैं। इवन सिक्स्थ शेड्यूल बोलता है does not explicitly refer to mining, environmental activities are calling for the coal trade to come under the central mining and the environmental laws. Next, government initiatives क्या है? 2018 में मिनिस्ट्री ऑफ कोल लॉन्च करती है unlocking transparency by the third party assessment of the mined coal, उत्तम एप्लीकेशन यूज किया गया। Then after national mineral policy को यूज किया गया जो 2019 में अप्रूव किया गया, जिसका थीम था sustainable mining, boosting explorations, encouraging the use of state of art technology and skill development. Even September 2019 में 100% foreign direct investment under the automated approval route was allowed.
जिसके अंतर्गत इंक्लूड किया गया इंफ्रास्ट्रक्चर्स को, कोल माइनिंग को। जनवरी 2020 में पार्लियामेंट ने पास कर दिया मिनरल लॉ अमेंडमेंट बिल 2020। ये गवर्नमेंट के कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स है जो माइनिंग को लेकर आते हैं स्टूडेंट्स, याद रखिएगा। Even it amends mines and the mineral इनकी development and the regulation act 1957, coal mine act 2015 कौन सा स्पेशल प्रोविजन में 1957 एक्ट क्या बोलता है, regulate the mining sector in India, specifies the requirement for obtaining and granting mining leases for the mining operations, correct. अब लास्ट पॉइंट क्या लिखा कि 2015 एक्ट में प्रोवाइड करते हैं allocation of coal mines, vesting of the rights, titles and interest in and over the land and mine infrastructure together with mining lease to successful bidders with the view to ensure continuity in the coal mining operations and the production of coals. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ तक? तो स्टूडेंट्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास आगे भी न्यूज़ पड़ी है, बट ड्यू टू टाइम मैं आज का सेशन यहीं तक एंड करता हूं और आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफ़ी अच्छा लगा होगा। So thank you students.